नमस्कार दोस्तों किसी भी परिवार में घर के मुखिया अर्थात मालिक की पहुत एहम भूमिका होती है घर का मुखिया ट्रेन के इंजन की तरह होता है अगर इंजन ठीक काम कर रहा है तो पूरी ट्रेन सही गती से चलेगी और इंजन में थोड़ी भी खराबी आई तो ट्रेन के सभी डिब्बों का संतुलन बिगड़ जाएगा ठीक उसी प्रकार घर के मुखिया का एक फैसला घर के बाकी सदस्यों का भविश्य बना भी सकता है और बिगाड भी सकता है आईए आपको बताते हैं कि परिवार के मुखिया की कौन सी गलतियां पूरे परिवार के लिए संकट खड़ा कर सकती है मुखिया को हमेशा अपने निर्णों पर अडिग रहना चाहिए जिस परिवार का मुख्या अपने फैसलों पर अडिग रहता है उसके परिवार के सदस्यों को भी अनुशासन में रहने की आदत हो जाती है इसलिए घर के मुख्या को अपने निर्णों का पक्का होना चाहिए गर के मुख्या को कान का कच्चा बिलकुल भी नहीं होना चाहिए किसी की सुनी-सुनाई बात पर तब तक निर्ने नहीं लेना चाहिए जब तक उस समस्या के हर पहलू की खुद जाचना कर लें जो लोग सुनी-सुनाई बातों पर विश्वास करते हैं उनका परिवार बिखरने में देर नहीं लगती इसलिए आँखों देखी चीज पर ही यकीन करें गर का मुख्या पूरे परिवार के लिए प्रेड़ना श्रोत होता है बाकी सदसे भी उसका अनुसरन करते हैं अगर मुख्या के चरित्र में नशा, फिजूल खर्ची और बहुत से अन्य प्रकार के अवगुण होंगे तो परिवार को बिखरने से भगवान भी नहीं बचा सकता परिवार के सदस्यों से संबंध परिवार के मुख्या के परिवार के सदस्यों के साथ अच्छे संबंध होने चाहिए भले ही मुख्या पर बहुत सारी जिम्मेदारिया होती है परन्तु उसे कुछ समय अपने परिवार के साथ अवश्य ही बिताना चाहिए अगर घर का मुख्या ऐसा नहीं करता तो घर के सदस्यों में कब मन मुटाब हो गया पता भी नहीं चलेगा मुख्या के अपने भाईयों और अपने बच्चों के साथ अच्चे सम्मंध होंगे तो पूरा परिवाय संकट के समय एक दूसरे की ताकत बन जाता है नहीं तो बहारी लोग इसका फायदा उठाएंगे जानकारी पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना धन्यवाद